तो टू गेम्स टू विन्स, एक काराबाओ कप में, इस बार प्रीमियर लीग में, और मोमेंटम थोड़ा सा आता हुआ लग रहा है, थोड़ी वाइब जो है अच्छी सी महसूस हो रही है। मैचेस जीत रहे हैं हम, गोल स्कोर कर रहे हैं, क्लीन शीट रख रहे हैं, और ऐसे प्लेयर्स जो थोड़ा सा लो ऑन कॉन्फिडेंस थे, जैसे निकलस जैक्सन लास्ट मैच में हो गए। इस मैच की अगर हम बात करें, मिखाइलो mudryk और broja को भी एक गोल मिला, उनका पहला स्टार्ट एसीएल इंजरी के बाद। तो सब कुछ अच्छा लग रहा है अभी इस समय, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बहुत बढ़िया फीलिंग आ रही है इस समय, बहुत खुश हूँ मैं। I hope आप भी बहुत खुश होंगे अगर आप एक Chelsea फैन है तो। और जिस तरीके की परफॉर्मेंस थी, पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा देती है ये परफॉर्मेंस। अब आर Chelsea बैक, इस चीज़ का जवाब मैं एंड में दूंगा इस वीडियो के, लेकिन मैच की बात करते हैं। तो देखिए, मैच शुरू हुआ तो ऑब्वियसली एक जो सरप्राइज था वो ये था स्टर्लिंग का स्टार्ट ना करना, और स्टर्लिंग के स्टार्ट ना करने से I think एक अच्छी चीज़ ये होती है कि एक प्रॉपर फिजिकल नंबर नाइन आता है हमारे पास, जो थोड़ा बॉल को होल्ड अप कर सकता है, जो थोड़ा सेंटर बैक्स को ऑक्यूपाई कर सकता है। स्टर्लिंग वो चीज़ नहीं कर सकते हैं अगर एज अ स्ट्राइकर उनको खिलाया जाए, इन my opinion. तो वो एक अच्छा डिसीजन था मेरे हिसाब से broja को स्टार्ट कराना pochettino की तरफ से। फिर डिफेंस में तो हमको पता ही था कि कुकुरेया को राइट बैक खेलना है, because वो लीग कप वाले मैच में ब्राइटन के अगेंस्ट राइट बैक खेले थे और अच्छी परफॉर्मेंस थी उनकी, तो राइट बैक कुकुरेया थे। लेफ्ट बैक पे अगेन आपके लीवाई कॉलविल आ जाते हैं, because Ben Chilwell भी अवेलेबल नहीं थे। तो बैक लाइन तो प्रिडिक्टेबल थी कि क्या होगी। uh, एक जो चीज थी, जब मैंने टीम शीट देखी, जब टीम न्यूज देखी मैंने मैच से पहले, तो मुझे लगा था कि एंजो नंबर टेन में खेलेंगे और गैलेगर जो होंगे वो पिवट में खेल रहे होंगे काइसेडो के साथ, बट ऐसा नहीं था। गैलेगर थोड़ा सा आगे खेल रहे थे और काइसेडो और एंजो थोड़ा डीप खेल रहे थे। उसके कारण जो थ्रू the lines हम खेल रहे थे, जो हमारा बॉल डिस्ट्रीब्यूशन था डीप से, बहुत अच्छा था। अगर आप पहला गोल देखेंगे, कॉलविल के पास से पहले काइसेडो ने उनको बॉल स्प्रे किया डायगनली। तो जो काइसेडो की पासिंग रेंज है, सेम हम एंजो के लिए कहते हैं, और फिर एंजो भी थोड़ा बहुत बॉल विन कर लेते हैं, एंजो का भी बॉल रिटेंशन अच्छा है अगर हम पोजीशन में नहीं होते हैं। काइसेडो को तो लाया ही इस काम के लिए गया है। और काइसेडो की भी अगर मैं बात करूं तो थोड़ा सेटल वो हो गए हैं अभी पिछले दो तीन मैचेस से, अच्छा खेल रहे हैं, वो अश्योर्ड लग रहे हैं। और जो इनिशियली गलतियां कर रहे थे, जो दिक्कतें उनको हो रही थी, because जब उनको गैलेगर के साथ पिवट में खिलाया जा रहा था, एंजो को आगे खिला रहे थे, तो उनको वो एक पार्टनर नहीं मिल रहा था जो उनको वो फ्रीडम दे सके, because Caicedo से एंजो को फ्रीडम मिलती है एंड वाइस वर्सा। मेरे हिसाब से दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करते हैं। तो एंजो का इसलिए डीप खेलना जरूरी है, उससे काइसेडो का गेम भी अपने आप इंप्रूव होता है। कॉलविल एक अच्छी बॉल डालते हैं mudryk को और mudryk उसको फिनिश कर देता है लेफ्ट फुट से। और क्या ही कहने, मिखाइलो mudryk का पहला Chelsea गोल। और जैसा मैं कहता हूँ कि ये जो प्लेयर्स हैं बहुत लो ऑन कॉन्फिडेंस लग रहे थे पिछले कुछ टाइम से, और स्पेशली लास्ट सीजन जो हमने देखा जनवरी से लेके सीजन के एंड तक, और अभी शुरुआत भी हमारी कुछ बहुत अच्छी नहीं हुई है। तो इन सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए mudryk का गोल बहुत सही टाइम पे आता है। गेम की शुरुआत मुझे लगता है हमने थोड़ी स्लो की थी, बट एक चांस इनिशियली सेकंड मिनट में ही मिल गया था broja को, उस पर आप मेरा रिएक्शन देख सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग रिएक्शन है उस पर मेरा। broja का वो कन्वर्ट करना चाहिए था, नो क्वेश्चंस आस्क्ड। और हमेशा यही हमारी दिक्कत रहती है कि जब चांसेस मिलेंगे क्या हम उनको कन्वर्ट कर पाएंगे कि नहीं, क्या हम चांसेस को ले पाएंगे कि नहीं, ये एक इशू रहता है। लेकिन वो हमने चांस कन्वर्ट उस टाइम तो नहीं किया। उसके बाद हमको एक चांस मिलता है, mudryk को मिलता है, वो बहुत ही शानदार गोल mudryk ने स्कोर किया। उसके बाद जस्ट अगले ही मिनट में मैंने वो गोल सेलिब्रेट भी नहीं किया था, उतने में बॉल जो है वापस से हमको मिल जाती है। कोल पाल्मर जो है बॉल को लेते हैं और broja को प्ले करते हैं और टिम रीम उसको क्लियर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन रिकोशे होकर broja से ही वो बॉल गोल में चली जाती है और अगले ही मिनट में स्कोर टू नील हो जाता है, broja को गोल मिल जाता है। तो एक बहुत अच्छी चीज़ ये होती है कि दो गोल्स हम बहुत जल्दी स्कोर कर देते हैं मैच में। और उसके बाद जो थी कंफर्टेबल सेलिंग थी, फर्स्ट हाफ में कुछ नहीं किया fulham ने। इनफैक्ट मैं कहूँगा सेवेंटियथ मिनट तक कुछ नहीं किया fulham ने। एक जो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी सेकंड हाफ में वो ये था कि चलो ठीक है, एक बात समझ आती है कि हम जो था थोड़ा सा एक सेटल होना चाह रहे थे, गेम मैनेज करना चाह रहे थे, बट मुझे लगता है हमने बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दिखाई fulham को, हमने थोड़ा सा जो है अपना फुट हटा लिया एक्सेलरेटर से और उसकी वजह से जो है fulham को हमने गेम में आने दिया। तो वो मुझे लगता है कि हमको वैसे ही लगे रहना चाहिए था जैसे हम फर्स्ट हाफ में कोशिश कर रहे थे। ऑल्दो सेकंड हाफ में भी एक चांस मिला था हमको जहाँ पे मार्टसन ने पोस्ट हिट किया था और फिर रिबाउंड जो एंजो को मिला था, मुझे लगता है एंजो को वो गोल स्कोर करना चाहिए था, लेकिन ठीक है उसके बावजूद अगर हम देखें तो एक लुकिच को चांस जरूर मिला था और एक दो फ्री हेडर थे fulham के लिए जो हमारे लिए डेंजरस हो सकते थे, बट उसके अलावा एज सच fulham ने पूरे मैच में कुछ नहीं किया। हमारी डिफेंसिव शेप बहुत अच्छी थी, जैसा मैंने कहा हमारी बैकलाइन पूरी सॉलिड थी। कुकुरेया राइट बैक पे बहुत अच्छा खेल रहे हैं और I hope वो कंसिस्टेंसी बरकरार रहे। काइसेडो एंजो का गेम भी बहुत अच्छा था। फिर उसके अगर बात हम बात करें सब्सटीट्यूशंस की तो mudryk आए, उनको इंजरी हो गई ऐसा सुनने में आया हाफ टाइम पे। I hope कि इंजरी जो है वो ज़्यादा सीरियस ना हो। फिर उसके बाद स्टर्लिंग भी आए, broja भी हॉबल ऑफ करके गए, काइसेडो को इंजरी हो गई लास्ट में, उसके बाद मैटोस वगैरह आए तो गेम को सी आउट करने के लिए। लेकिन मार्टसन जब आए सेकंड हाफ में आई थिंक उनका गेम भी ठीक था। स्टर्लिंग ज़्यादा कुछ इंपैक्ट दे नहीं पाए because वो अपनी पोजीशन में खेल नहीं रहे थे। कोल पाल्मर की मैं यहाँ तारीफ करना चाहूंगा। गैलेगर ऑल्दो उन्होंने एक बहुत ही इंप्रेसिव शिफ्ट दी यहाँ पे, पूरा उन्होंने एक एक जो आप कह सकते हैं एक एक घास का उन्होंने तिनका पूरा पूरा जैसे कहते हैं ना कि every every blade of grass covered, वो उन्होंने किया इस मैच में। और पूरी उनकी, चाहे आप गोइंग फॉरवर्ड बात करें, चाहे आप बॉल की रिकवरी की बात करें, ऑफ the ball आप बात करें, तो उनका पूरा अच्छा गेम था जिस तरीके की उन्होंने एक हार्ड वर्किंग शिफ्ट जो है वो प्रोवाइड की इस मैच में। लेकिन मेरे हिसाब से मेरे लिए जो प्लेयर जिन्होंने मुझे सबसे ज़्यादा इंप्रेस किया इस मैच में और जिनका सबसे ज़्यादा इंपैक्ट था वो थे कोल पाल्मर। कोल पाल्मर एक ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर है इस टीम में। जिस तरीके की उनकी पासिंग रेंज है, जो उनकी इंटेलिजेंस है बॉल पे और ऑफ द बॉल, और जिस तरीके की उनकी टेक्निकल एबिलिटी है, आई थिंक वो हमारे लिए एक बहुत क्रूशल प्लेयर साबित हो सकते हैं। पहली बात तो वो एक नंबर टेन की तरह भी खेल सकते हैं, और आज स्टार्ट उन्होंने राइट विंग पे किया था, बट आप देखेंगे तो सेंट्रली काफी ऑपरेट कर रहे थे उस पॉकेट में broja के पीछे, और काफी मतलब वो ओवरलोड्स क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे कुकुरिया के साथ राइट हैंड साइड पे। तो दोनों चीजें कर सकते हैं और डीप भी आ सकते हैं, राइट में ओवरलोड्स भी क्रिएट कर सकते हैं, एज नंबर टेन क्लोज खेल के लिंकअप भी कर सकते हैं स्ट्राइकर और विंगर के साथ। तो बहुत वर्सेटाइल प्लेयर है, टेक्निकली बॉल पे बहुत अच्छे हैं, विजन उनकी बहुत अच्छी है, और जैसा हमने सिटी में देखा है कि गोल्स भी वो बहुत स्कोर करते थे, फिनिशर भी अच्छे हैं, बट यहाँ पर जो है हमको एक बहुत अच्छा प्लेयर मिला है कोल पाल्मर के रूप में। और ये जो मैं कह रहा हूँ, ये जो कंसिस्टेंसी एक हमको देखने को मिल रही है टीम सिलेक्शन में, प्लेयर्स को अपनी प्रेफर्ड पोजीशन पे खिलाया जा रहा है, स्पेशली एंजो को नंबर सिक्स में। हो आई होप जब पूरी टीम फिट होके वापस आ जाएगी, जैसे चिलवेल, रीस जेम्स, बदियाशील, ये सब जब फिट हो जाएंगे तो कॉलविल को भी सेंटर बैक शिफ्ट किया जाएगा। चिलवेल हम लेफ्ट बैक पे देखेंगे, राइट बैक पे हम रीस जेम्स को देखेंगे। Although nothing against Cucurella, he has been absolutely fantastic last दो गेम्स में। और यही मौके होते हैं जब एक प्लेयर टीम में नहीं आ पा रहा होता और उसको जो भी लिमिटेड अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं उसमें उसको परफॉर्म करना और उसको दिखाना है कि भाई मेरा टीम में सिलेक्शन होना क्यों जरूरी है। पाल्मर को अपॉर्चुनिटी मिली, उन्होंने इंप्रेस किया, हेंस वो मदुएके के ऊपर खेल रहे हैं। अभी तक मदुएके अपनी टीम में जगह नहीं बना पाए। तो ये जो टाइम है ये अपने प्लेस को सीमेंट करने का है। और बाकी जो प्लेयर्स जब आते हैं इंजरी से वापस, तो मैनेजर के लिए एक सिलेक्शन हेडेक होनी चाहिए कि भाई मैं किसको बाहर बिठाऊं, किसको खिलाऊं, ये चीज अच्छी होनी चाहिए। अब आर Chelsea बैक? नहीं, अभी मैं इतनी जल्दी कोई वर्डिक्ट नहीं दूंगा ऐसा। दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस रही है। The key word is consistency, हमको कंसिस्टेंसी लाने की जरूरत है। अगला मैच बर्नली से है, अंडर एस्टिमेट नहीं करूंगा बर्नली को, लेकिन कॉन्फिडेंस जरूर आता है going against a Burnley side जो काफी नीचे है टेबल में और काफी स्ट्रगल किया उन्होंने इनिशियली। तो अगर हमारा fulham के अगेंस्ट एक अच्छा परफॉर्मेंस रहता है तो बर्नली के अगेंस्ट हमको अच्छा परफॉर्म करना चाहिए और वहां पे हमको एम करना चाहिए। एम क्या, मस्ट विन गेम ही है वो, जो हमारा एक बहुत ही खतरनाक रन ऑफ फिक्सचर्स आने वाला है, जो मौत का खेल होने वाला है, उससे पहले बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम ये तीन पॉइंट भी लें और एक कॉन्फिडेंस के साथ जाए आर्सेनल के, आर्सेनल वाले मैच में जो हमारा होने वाला है, बिकॉज उसके बाद बहुत मुश्किल होने वाली है। अच्छी फुटबॉल भी आपको गारंटी नहीं करेगा कि आप वो मैचेस जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे। तो आर Chelsea बैक वो इस रन के बाद पता चलेगा जो अक्टूबर में आने वाला है, जिसमें हम Arsenal, City, Newcastle, Brighton, Man United, इन सब टीम्स को खेल रहे हैं। उसके बाद जो है मैं एक्चुअली में बोल पाऊंगा कि भाई क्या सीन चल रहा है, क्या है एक्चुअली, क्या होगा।
तो आज तो मैं बहुत खुश हूँ। आई होप आपको भी मजा आया होगा Chelsea की परफॉर्मेंस देखने में। काफी सिंपल सा गेम था, फर्स्ट हाफ डोमिनेट किया, सेकंड हाफ में गेम मैनेज किया, शेप अच्छा रखा डिफेंसिवली, सिली चांसेस कंसीड नहीं किए। एक दो एक ओकेजन पे fulham ने हमको परेशान जरूर किया, लेकिन उसके अलावा ऑन दी होल अगर आप बात करें कॉन्फिडेंस के लिए विन बहुत अच्छी है और आगे जाने, आगे जाते हुए ये 3 पॉइंट हमारे लिए बहुत ज्यादा वैल्यूएबल है। तो देखते हैं अब आगे क्या होता है। आपकी क्या राय है please do let me know in the comment section और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने नहीं किया है तो, शेयर कीजिए कंटेंट अगर आपको अच्छा लग रहा है। मिलूंगा मैं आपसे बहुत ज्यादा जल्दी। Till then take care, good night. Good night क्यों, गुड मॉर्निंग है ना ये तो मेरे लिए गुड नाइट है। Good morning to, to all of you. आप जहां भी जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं, अगर आप Chelsea फैन हैं तो आज जो है आप अच्छे मन से जाइए और अपना आपका जो भी काम हो वो सक्षम हो, वो सफल हो। मैं आपकी ये दुआ करता हूँ कि आपका दिन आज बहुत अच्छा जाए। मिलता हूँ जल्दी आपसे, ध्यान रखिए जब तक अपना। Take care, up the Chels, keep the blue flag flying high.